बड़ी जानकारी आपको दे दे, सुरक्षाबल उन्हें सुबा से आतंकियों को घेर रखा था, कुलगाम और शोपिया में इंटरनेट सेवा को फिलाल बंद कर दिया गया है अतियात के तौर पर आपको ये भी बता दे कि जानकारी मिलने के बाद सुरक्षाबल जैसे ही इस इलाके में पहुचे आतंकियों ने फाइरिंग शुरू कर दी जिसके बाद जवाबी फाइरिंग की गई और इस मुटभेड में दो आतंकियों को धेर कर दिया गया और घाटी में लगातार सर्च प्रिशन चलाया जा रहा है जन्नत से आतंकियों को जहन्नुम पहुचाने का सिल्सिदा लगातार जारेगी दिल्ली पुलिस जल्ड ही 1916 विदेशी जमातियों के खलाफ चार्षीर दायर करेगी इन सभी पर वीजा नियमों के उलंगन का आरोप लगा है सभी के जब्त के आरोपियों को देश छोड़ने से रोकने के लिए पुलिस ने लिया एक्षन ये पाच्छो नामजद आरोपी और मॉलाना साथ के करी दिए सुप्रीम कोट ने कोरोना मामारी के दोनार एर इंडिया को अगले दस दिनों तक एयर क्राफ्ट में तीनों सीटों पर यात्रियों को बैठाने की मंचूरी दी कोट ने मिडल सीट पर दस दिन बाद बुकिंग नहीं करने का आदेश दिया तीन बार ओलंपिक गोल्ड विजेता रहे होकी के पूर्व खिलाडी बलवीर सिंग सीनियर का निधन हो गया उन्होंने आज चंडीगर में सुबा 96 साल की उमर में 6 बच कर 17 मिनिट पर आखरी सास ली काफी दिनों से वो वेंटिलेटर पर थे लॉकडाउन के बाज आज से देश में घरेलू हवाई यात्रा शुरू लॉकडाउन के बाज चलते 60 दिनों तक बंद थी घरेलू यात्री विमान से वाए कुल 1050 फ्लाइट उडान के उल्टै किया गया आज सुबा पाच बजे पहली फ्लाइट ने दिल्ली एयरपोर्ट से ओडान भरी सुबचे बचकर 42 मिनट पर महराष्ट के पूरे में लैंड किया यात्रियों को सभी तरह की जाच से गुजरना पड़ा याथ्रियों को शर्तों के साथ विमान यात्रा की इजाज़त मिनी नागरीक उड़्ेन मंत्राले के बनाएं गाइडलाइन्स का पालन एयियर लाइंस और यात्रियों को करना हुगा केरल ओडिशा असम उत्तरपरदेश तमिल्लाड उर अंद्रपरदेश में भिविमान लिस्ट सौपी रेल मंत्राले से की अपील ट्रेन जिस स्टेशन पर पहुचने चाहिए वहीं पहुचे गोरगपुर जाने वाली ट्रेन ओडीशा न पहुच जाए उत्तर भारत में तेजी से बड़ी गर्मी दिल्ली पंजाब हरियाना चंडीगड और राजिस्थान में गर्मी के चलते रेड अलट चलने लगी गर्म हवाई पिछले साथ दिनों से चल रहे लॉकडाउन के दौरान रीटेल सेक्टरों को नौ लाग करोड के नुकसान का आकलन पिछले सुमबार तक पाच पीसिदी का कारुबार हुआ कन्फिडरेशन ओफ ओल इंडिया ट्रेडर्स ने कहा कि लोग कोरोना से दरे हुए है पिएम मोदी ने देश्वासियों को इद की बधाई दी उन्होंने कहा कि इस विशेश अफसर्थ पर करुणा भाईचारे और सद्भाव की भावना को आगे बढ़ाएं साथी उन्होंने सभी देश्वासियों के स्वत और संपन रहने की कामना की ब्सप अध्यक्ष मायवती ने मुसलिम भाई बहनों को इद की दिली मुबारक बाद और शुब कामना दी उन्होंने कहा कि जिस तरह आपने लॉगडाउन के नियमों पर अमल करते हुए रमजान बिताया उसी प्रकार आप इद भी मनाए देश में कोरोना संक्रमन के मामले 1,38,000 के पार मरने वालों की संख्या 4,021 हुई 57,721 लोग हो चुके हैं ठी 50,000 संक्रमन के साथ महराश्टु पहले नमबर पर देश में पिछले 24 घंटे में 6,900, 77 कोरोना के नए मामले आये सामने जबकि 154 लोगों की मौत हुई देश में तेजी से बढ़ रहा है कोरोना संक्रमन महराश्ट में कोरोना संक्रमन के मामले 50,000 के पार पहुच गए राज्जे में अब तक 1635 लोगों की कोरोना वाइरस से मौत हो चुकी है जबकि 14,600 लोग ठीक हो चुके तमिलाडू में कोरोना संक्रमित मरीजों का आकड़ा 16,200 के पार पहुचा राज्जे में कोरोना वाइरस की वज़ा से 111 लोगों की मौत हुई जबकि 8,000 से ज़्यादा लोग ठीक हो चुके हैं गुजरात में कोरोना संक्रमित मरीजों की संक्या 14,000 के पार पहुच गई सूबे में कोरोना के चलते 847 से ज़ादा लोग अपनी जान गवा चुके हैं 6,000 से जादा लोग ठीक हो चुके 13,400 से ज़्यादा लोग ठीक हो चुके CM केज़रीवाल ने कहा कि दिल्ली में लॉकडाउन में छूप की वजह से कोरोना के मामले बढ़े पिछले एक हफते में साड़े 3,000 कोरोना के नए केस सामने आए सरकारी और नीजी अस्पताल मिलाकर साड़े 4,000 बेड़ खाली दिल्ली के मुखे मंतरे अर्विन केज़रीवाल ने कहा है कि दिल्ली में कोरोना से ठीक होने वालों की तादाद लगतार बढ़ी 3,314 लोगों का घर में लाच चल रहा है पशिब मंगाल में कोरोना मरिजों की संख्या 3,600 के पार पहुँच गई राज्जे में कोरोना से अब तक 272 लोग अपनी जानगा वा चुके हैं और 1,349 लोगों ने वाइरस को मात दे दी महराष्ट पुलिस में कोरोना के 159 केस सामने आए जिसके बाद राज्जे के 1809 पुलिस कर्मी कोरोना संक्रमित इन में से 1,113 एक्टिव केस हैं और 688 लोग ठीक हो चुके हैं उत्तर प्रदेश में कोरोना के मरीज आइसोलेशन वार्ड में मोबाइल फोन रख सकते हैं इससे लेकर आदेश जारी कर दिया गया इससे पहले डीजी चिकितसा शिक्षा ने मोबाइल पर पाबंदी का आदेश दिया था यूपी के मेरट में हैंड सैनिटाइज करने के लिए अब हर घंटे साइरन बचेगा साइरन बचते ही दुकांदार और दूसरे लोग अपने हाथों को सैनिटाइज करेंगे कोरोना के खलाब जाकरुपता के लिए पहल की दो मुख्यमंत्री योगिया दित्तनाथ ने माइग्रेशन कमीशन गठन करने का निर्देश दिया माइग्रेशन कमीशन श्रमिकों को उनके कौशल के मताबिक रोजगार दिलाने में मदद करेगा उत्तरप्रदेश की जहासी पुलिस ने मास्क फोर्स का गठन किया पुलिस लाइन ग्राउंड से SSP ने मास्क फोर्स की मोबाइल वैन को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया लोगों को मास्क उपलब्द करा रही ने फोर्स दिल्ली से भूबनेश्वर फ्लाइट की अटेंडेंट ने कहा कि हम कोरोना को लेकर सरकारी गाइडलाइन्स का पालन सकती से कर रहे हैं आज का अनुभव पूरी तरह से अलग रहा क्योंकि हमें यूनिफॉर्म के साथ प्रोटेक्टिव गेर पहनने की आदत नहीं है उत्तर प्रदेश के नॉइडा में कोरोना वॉरियर ने शादी के 20 दिन बाद ही जॉइन की अस्पताल की ड्यूटी केरल की रहने वाली अनीता की शादी 20 दिन पहले हुए थी